है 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 दोस्तों स्वागत है आपका अपके अपनी चैनल दी इए उसम्वे! इस वीडियो में ने आपका जो सेक्रेटारीट असिस्टेंट अरका यह हम्हारे का एक्जाम हो चुका है 17 दिसम्बर को उसमें कल मैंने आपको आंसर की बताई थी तो दोस्तों उस आंसर की में कुछ doubtful या कुछ गलत questions जो थे वो थे तो वो मैं आपको यहाँ पर पूरे clear कर देता हूं कि कौन-कौन से वो मैंने लिख लिए तो मैंने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिये कि यह doubtful questions है या wrong questions है जो कि मैं आपको दुफेर में करवा दूँगा अभी में रात में करवा रहा हूं आपको दुफेर में time नहीं मिलाता है और एक आपका सबन काफी आ रहा है कि जो हमारा typing test होगा वो आखिरकार कब होगा ठीके तो इसकी भी मैं आपको जानकारी इस वीडियो म करा रखा दीकि आपको दिखा देता हूं ठीक है यह हमारा चैनल सब्सक्राइब के सब्सक्राइब कर लें यहां पर आप community टैब में जाएंगी वहां पर मैंने पॉल कंड़क्ट करा रखें जैसे जैसे में आपका क्या स्कूर रहा है ठीक है यहां देकि 4.2k वोट्स होगा इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोग को आप वोट करवाएंगे यहां पर तो हमें एक अच्छा खासा डाटा मिल पाएगा ठीक है इसके अलाब़ा जैसे का पर भी अपने पोल कंडग कराईए कि क्या आपका रह सकता है जादा से ज्यादा जाईए कैड़ेट और यहां पर अपना वोट शेयर कीजिए यह करा रखा है मैंने इसके अलाबा जैसे का हॉस्टल वार्डन का पीजटी का रिजल्ट कवाएगा यह अप्डेट पर शुग और इसके अलाबा टैलीग्राम पर भी मैंने यहां पर पोल कंडक्ट करवा रखए तो यहां पर भी जाके आप शेयर किजिए का लीचे से जोइन कर लिए ना टैलीग्राम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक कर टैलीग्राम की यह डायरक जाके डैक्सामन पर डालके लेते कि कुछ उसमें दिक्कत है तो मैंने आपसे देखिए यहां पर लिए दोस्तों मैंने यह आंसर की रात में दो गल्टे मिन रही थी दोस्तों कल क्या मैं थोड़ा सा कर विए तो फिर मैंने आपके लिए पूरा सॉल्ट की अपेपर को उसके लिए यह कोशन समय आपको डाउट है तो यह चलिए मैं डाउट आपका क्लियर की देता हुँ चलिए और जो मैंने कटउप बनाया का हाई क्यों जाएगा वह उसका रीजन यह आपर देखिए था ती और जो भी अपडेट आ रही है मैं सबसे पहले यहां डाल लूँ तो जाके जोइन कर दोस्तों तो इसमें सबसे पहले जो आपको दिक्कत आई थी यह दिकर रीजनिंग हो गया को मैंने आपको पूरी सॉल करके दे दी ती तो मैंस भी आपको पूरा सॉल्यूशन सहित मैंने दिपर डाल रखिए अपने टेलीग्राम चैनले पर वहां से जाके लिए दे जाना यह मैं दूसरी अपडेट डाल दूँआ है लो मैं इसको सेफ कर ले था हुआ है तो यहां से हम जाएंगे और यह है यह वह चीट और मैं इसको यहन यहां से बेज देता हूं टीकर कि अब डाल डिए के ऑल के सामने ही डाल दिए टाल डिया तो यहां पर आपको आयरे इसके वाद हमारा अगर इसके जगा के भी इसका मेद जेगते ना तो हो सुड़े आते नीते सर ने आपको कराया भी हुगा कि पेपर में हवा नहीं लग दी यह इसका तो रीजिनिंग भी बहुत सिंपल दा इसमें डिक्तत यह विए कि इसमें जो बेंक पैटन है डाल दिये गया तो मैंने जब इसके अलाबा एक टाइमेंड वर्क वाला यह वाला कोशन्स थोड़ा अच्छा था यहना कोकि इसमें पूरा बेसिक मेतड़ लग इसको आप ट्रिक्स को गेरा से बहुत मुश्किल लग पर इसमें बेसिक मेतड़ से जो गया बहुत बन गया यहां पर ठीक बाकी सारी चकपन नंबर में जो यहां पर बच्चे आंसर इसमें तोड़ने में देखका थोड़ी थी तो इसका आंसर हुआ कि बेलन रोलिंग से घर्षड कम होता है यानि कि रोलिंग रेडियूस्ड फ्रिक्शन क्या करेंगी घर्षड को कम कर देती बाकि पहला बाला कि किसी सतय से पूरी तरह समाप्त किया सकता है नहीं ऐसा नहीं है हमको सही डूड़ना यह गलत है घर्षड को समाप्त नहीं किया जकता पूरी तरह से थोड़ा सा रह जाता है सरपी घर्षड बेलन से घर्षड से कम होता है नहीं इसका उल्टा होता है इसका उल्टा होता है तो इसलिए वाला इसमें दोस्तों मैंने क्या करा था मैंने इसकी इंग्लिस नी पड़ी तो मैं इसको थर्मो सेट पढ़ने लग यह था वह आपका जो मूल अधिकार हैं उन्हें लंबित नहीं होती कौन से आर्टिकल नंबर यह थो होता है 20 और 21 इसमें जो बात है लिखी थी वह यहां पर दी तो उसके लिए आपका आंसर नंबर वेक सही हो जाएगा चलिए मैं आपको थोड़ी देखाने की कोशिश करता हूँ ठीक है यह देखिए यह देखिए यह मेरे नोट से उसमें लिखा हुए बगायदा देखिए अनुशेद 20 अपरादों के लिए दो सिद्धी के सं जो है यहां पर पूरी डीटेल लिखिए कि किस तरीके से क्या चीज़ होती है यहां पर किस से आपतकाल से छूट मिली हुए इसको ठीक है चलिए तो यह मैंने लगा दिया था विए आपका सही आंसर होगा दूस्तों यह वाला सर्फिंग फ्रॉम एन एलिमें ठीक है इसके उसकी माताजी दिल्ली में रहती है मैं उससे रात पर पढ़ने में थूड़े दिक्कत हुगी थी तो मैं इसलिए आपको सही करवा रहा हुए तो इसलिए दाकी तो सब सही बतायती है इसके बाद 120 कोशा कंपूटर में तो आई बहुत से लिए मिस्टेक कर दी मैं बता रहा कि ओपन सॉर्स तो यह होता है प्रोपायरेटी और यह होते हैं ओपन सूर्स इंप्रेस इसका अंसर हो जाएगा ठीक और एक कोशन था 117 यहां पर मैंने बहुत मिस्टिक कर दीदी बहुत बढ़ी स्वारी दोस्तों मैं इसको इस्टार मैं पता है रात को मैं क्या कर रहा था ठीक है 127 में यह वाला मैंने क्या था यह मुझे से गलत पढ़ने में आगे जल्दी में यहां लिखा था क्या वैद नहीं है इमिल एड्रेस में स्पीस नहीं ओनी चाहिए तो यह वाद सही है यह पूछा और यह वाद भी सही अग्या सबस्के यह बीख सकते है यह आपका फिर था वश्जार में पढ़के Kुछ लॉजिक नहीं लगाया यह सीधर मार दिया बट आपका पर इसको इस में यह नोड होता है सेंटर में ठीक है और यह आपको इसको बोते हैं मैं यह फुल्ली तो यह आपको जागा यह आपकी रिंग और यह बस टॉपलोजी ठीक चलिए और यह अकांटेंट का जो लोग पेपर देने वाले हैं तो दोस्तों यह दो पेपर जो हुए है इसको अच्छे से अनलाइज करना और इसमें जो टॉपिक पूछे हैं उसी के बेसिस पर अपनी त सब्सक्राइब करें तो इसके अलावा मैं आपको एक्सवक्टिक करवाने की कुछिशिश करूँगा इतना हो सकेगा ठीक है तो चैनल पर जोड़े रहीगा कौन से डाय एक्जामेल पर जीक पर आप कराएंगी चाहिए तो अब हम दिख लेते हैं कि आपका जो कि अगर बात करें देखिए टाइपिंग टेस्ट आप बहुत लोग पूछना की कब होगा तो बता तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट अधिकि सबसे पहले इसमें प्रोसेस रहेगी अभी जैसे का आपका एक्जाम हो गया या कोई भी एक्जाम होगा है के इसके बाद किम आईपकी आपका क्या होगा थेषट होगा अब इतने अस्टेजिए लगेंगे आपर 24 नवंबर तो ये लगेंगे 7 देज ठीक है इसके बाद अगर हम रिजल्ट की बात कर ले तो इसमें आपको 45 देज से लेकर 60 देज तक लग जाएंगे यान कि आप 24 से लगाएंगे तो 45 देज आप पूरा 31 से ही माल लीजे तो जनवरी पूरा और लगव मिड फिरवरी या एंड और फिरवरी में आपको इसका रिजल्ट देखर रही बाद टाइपिंग की तो जिस दिन रिजल्ट आगा उससे 15 दिन से लेकर 45 दिन के भीतर भीतर आपके टाइपिंग हो जाएगी यानि कहीं ने कहीं जो आपकी टाइपिंग है या तो फिरवरी के एंड में अब आप करणगे कि किया तरीके से कर वाली जाएगा तो इसके लिए आपको सिंप्ली क्या करना है है सिंप्ली जो है यह दे Quinn Remote के बस इतना सा काम करना को जो हमारा है उसे जाके बस सबस्क्राइब कर दोह हो गया काम ने थी यह इक dar लिए फेहां णता है चली स्कर्य डेते इसको भी स्सक्राइब करते इस इसको भी हम काट देते हैं पूरा और उसके लिए देखिए आप इसको जोईन कर लिए पहले तो टैलीग्राम चैनल से और यूटुब चैनल से सब्सक्राइब करें मैं इस पर कल आपको वीडियो बनाके दिनी कुछ करो नहीं तो परसो कल रात को या परसो सुबहे तक मैं आपको यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद बिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तक तक लिए जय हिर जय भारत